हेलो डियर वेलकम टू एज्ज अकेडमी हम दूसरा पार्ट लाए है डाइस का कलम लोग ने डाइस पर कुछ पॉइंट पर बात किया था आज हम उसके आगे पढ़ेंगे देखते हैं पहले ही रिवीजन कर लेते हैं कलकिस किस टॉपिक पर बात हुई है फिर आगे देखर के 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 पढ़ते हैं जैसे प्रीवेस वन पढ़ते हैं आईए देखते हैं कल हम लोगोंने बेसिक के बारे में अच्छे से जान लिया कि डाइस क्या होता है डाइस के फॉर्म कौन-कौन से होते हैं डाइस को किस तरीके डिस्ट्रिबूट कर सकते हैं डाइस के बारे में अच् standardized है फिर हम identify करना हम लोगों ने सीखा था कि standardized क्या होता है और non standardized क्या होता है हम लोगों ने इन दोनों topic को अच्छे से cover किया है अगर आपने नहीं देखाया तो जाकर part 1 देखें फिर part 2 पर है तो जाद अच्छे से आपको सौन में आएगा आज हम लोगों के वल एकी dice होती है उसी dice को बार बार जम करेगा तो हो सकता है पहली बार जम करे तो कुछ digit है दूसरी बार जम करे तो हो सकता कुछ और digit है तो दोनों को जब मिलाएगा तो उसमें से एक सता क्या हो जाएगी common हो जाएगी उसी को बोलते है इस चीज़ को हम अच्छे से देखेंगे, आईए देखते हैं अगला टॉपिक इसी में, देखिए, हेडिंग में प्रॉपर डली है हमारी इसमें, वन सर्फेस कॉमन, देखिए आपके सामने हैं, वन सर्फेस कॉमन, वन सर्फेस कॉमन में क्या होगा, मैं आपको भी बता हैं, कि एक्जामनर, एक ही डाईस को, मिनिममम दो बार, और मैक्शिममम आठ बार जब गर सकता है, तो exam में इतना ज्यादा आठ बार तो लेगा नहीं, तीन या चार बार लेगा, जैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूं, कि तीन चार में वो कैसे ले सकता है, किस प्रकारश ले सक इसको मैंने हिंदी में भी बताया था आपको बता सकते हैं एक सता समान एक सता समान कैसे जिसे यहाँ पे दो पॉइंट आपको दिये हैं पहला ये और दूसरा ये इन दोनों एक्जामपल के थुरू से हम वन सर्फेस कॉमन को अच्छे से समझेंगे इक्जामनर ने यहाँ पे दो डाइस को जंप किया और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि दोनों ही का सिचुएशन में एक चीज कॉमन है क्या कॉमन है हम चीज को दिखते हैं यहाँ पर दो और यहाँ पर भी दो examiner ने जैसे भी throw किया इसको throw करने के वज़ा से दोनों situation में एक चीज common निकल गई एक चीज common निकली इसलिए इसको one surface common बोलेंगे अगर दो चीज निकलते तो इसको two surface common बोलेंगे जो कि आगले topic में हम इस चीज को पढ़ेंगे चलिए तो देखते हैं अगर यहाँ पर माल लीजए कि one surface common है जो चीज एक चीज common है इसमें दो dice में एक चीज अगर common है तो इस चीज को हमारा राम से समस्थ चलिए one surface common में क्या था कि एक चीज यहाँ पर common होगी इसी एक के common के वज़़े से हम इसके help से हम पूरे dice के जितने भी surface होंगे उनके हम opposite का पता करें कैसे बहुत simple form में आपको मैं बदाता हूँ examiner इसको कैसे थो किया आपको सोचने जो बिल्कूर नहीं है spread of dice जो पासे का प्रसार हम पढ़ेंगे तो महाँ आपको अच्छे सिखाऊंगा कि examiner जो dice को थो करता है वो किस form में थो करता है यहां हम के वाल यह जानेंगे कि यह जो एक का opposite क्या होगा तीन का क्या होगा, दो का क्या होगा, छे का क्या होगा चार का क्या होगा, इनके हमको opposite को पता करना और कुछ ने, आईए, देखते है माल यह एक dice है, यहाँ पर अगरChild common है, तो जो चीज common होता है, उसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं जैसे कि पहले वाले dice में जो common है, वह दो common है, मतलब दो dot common है इस वाले में भी जो common है उसको भी हम लिख लेंगे याप पर दो actually दोनों में common है दो-दो इसलिए हम लोगों ने दो-दो को लिया उसके बाद इसको हम clockwise घड़ी की दिशा में मैं आपको फिर बता दे रहा हूँ घड़ी की दिशा में इसको हम rotate करेंगे घड़ी की दिशा में rotate करने से क्या होगा कि examiner ने जैसे भी इसको through किया होगा उस situation से हम जान जाएंगे कि मुलक किस form में जाना चाहा है तो हम इसको घड़ी की दिशा में ही केवल ले जाएंगे तो ज़्याद आच्छ होगा हमारे लिए जैसे 2 है फिर 2 के just तुरंद बाद 3 dot आया है फिर उसके just तुरंद बाद 8 dot आया है ये तो पहले वाले dice की बात कर रहा हूँ पहले वाले का ये पहले वाले में जैसे through किया है उस चीज को हम clockwise देख रहे है दूसरे वाले के एगर हम बात करें इसका मतलब यहां से हमारा ये conclusion निकला कि जो चीज कॉमन है उसको अगर हम छोड़ दे और जो चीज अनकॉमन होती जैसे कि माली जी ये ये जो चारो है ये एक तूसरे से अनकॉमन है अगर ये अनकॉमन है तो हम ये चीज आराम से बोल सकते है कि तीन जो है, वो चार का पोजिट है एक जो है वो छे का पोजिट है जैसे आपको इहां notice कर लिए दो-दो अगर एक common है इसका मतलब ये है कि ये दोनो अनकॉमन है इसका मतलब जश इसका पोजिट ये नीचे वाला हो जाएगा इसका अपोजिट इस धरवाल हो जाएगा इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि तीन का जो अपोजिट है वो 4 हो जाएगा एक का अपोजिट जो है वो 6 हो जाएगा आईएक एक जाम्पल और इसको अच्छे समझते हैं कराम से आ जाएगा कुई जल्दी बाजी नहीं है देखिएगा देखिए जैसे मैंने एक डाइस लिए आपके लिए चलिए आपके लिए में दो चीज़ डाइस लिए उसमें एक्जाम पर नाम लिख देता हूं जैसे माले ये a बी च्ट्यव दी सी अ तो इसमें आपको पता है कि टोटल थो हमारे पास होते हैं चीज़ोते है तो जाहिए ज़ाइस बात है इक्जामनर को जो नाम लेना चाहिए नेम वो नेम भी examiner को 6 लेने चाहिए थे अब one surface common में एक सबसे उच्छी बात ये है कि जैसे हम लोगों ने standardized और non-standardized में पढ़ा था कि वहाँ पर केवल x लेकर 6 गिंतियों तक कही परियोग कर सकते हैं हाला कि ऐसा one surface common में नहीं है one surface common में दुनिया की कोई भी चीज ले सकते हैं बस केवल 6 चाहिए वो मैं किसी का नाम ले लू चाहिए मैं किसी place name ले लू चाहिए मैं number ले लू चाहिए मैं alphabet ले लू दुनिया का कोई भी 6 नाम में ले सकता हूँ दुनिया का कोई भी 6 नाम में ले सकता हूँ देकि examiner ने यहाँ पर 6 नाम का यूज किया, A, B, C, D, E, और F. Actually, मैं आपको 6 नाम का यूज करना चाहिए, इसने केवल 5 नाम का यूज किया, आप देखिए, A, B, C, D, E, और हाला कि C तो common है इसमें, C तो आपका common निकल गया, C आपका इसमें common निकल गया, इसलिए यह एक माना जाएगा, तो total 5 नाम का यूज किया, जबकि इसे 6 नाम का यूज करना चाहिए, यही से एक नियम पता चलेगा, आगे अभी देखते, फिर आपको सिखा रहा हूं मैं, कि जो चीज common होती है, उसको आप उसी form में वैसे ही लिख लेंगे, उसके बाद just आप इसको clockwise में खुमेंगे, दोनो dice में same बही करेंगे, same बही situation इसमें बनाएंगे, तो C के just तुरंद बाद A आया, और A के just तुरंद बाद B आया, उस situation में C के बाद तुरंद E आया, और A के just तुरंद बाद D आया, तो हम यहाँ से चीज़े बता सकते हैं, यहाँ सराम से चीज़ को बताएंगे, कि C तो यहाँ पर common निकल गया हमारा, C यह जो है वो common निकल गया, यह common निकल गया, और जो चीज uncommon होती है, मैंने आपको पहले ही बताया था, अब बोल सकते हैं आपे, A का जो अपोजिट है वो E आगया, और B का जो अपोजिट है, B का जो अपोजिट है D है, तो आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा यहां से, कि हमने A का अपोजिट E बताया, B का अपोजिट D बताया, तो आप ये भी बोल सकते हैं, आपे A का अपोजिट अगर E है, तो E B का अपोजिट A होगा, B का अपोजिट अगर D है, तो हम बोल सकते हैं, D का अपोजिट B होगा, लेकिन यहाँ पे हमको यह नहीं पता चल रहा है कि C का अपोजिट क्या होगा, तोटल तो C सर्फेस होते है हमारे पास आईए देखते है चीज को जो चीज common होती है उसका जगर हमें opposite निकालना होगा जो भी चीज common होती है यह one surface common के नियम में बता रहा हूं कि जो चीज common होता है उसका opposite हमेशा hidden वाला हूं examiner को 6 नाम लेने चाहिए थे examiner ने केवल 5 नाम लिए कौन कौन से लिया A लिया, B लिया, C लिया D लिया, E लिया लेकिन examiner ने F का नाम नहीं उसके इसका मतलब यह है कि गर दोनों जगा CC common हो गया इसका मतलब C का just opposite F होना चाहिए तिनियम है common का हमेशा आपका F हो जाता है एक example और लेते हैं बड़े आसा समझते हैं फिर से इस चीज़ को पूरा detail अभी आप समझे होंगे एक और लेते हैं ताकि आसानी साब को सौनी अच्छे से आजाए देखते हैं एक dice यह है एक dice यह है दोनों में कोई भी नाम ले सकता हो examiner ने बोला कि मैं नाम लूँगा R ले लूँगा P ले लूँगा Q ले लूँगा S ले लूँगा T ले लूँगा U ले लूँगा और V examiner ने बोला कि मैं 6 नाम ले लूँगा 6 चुछी 7 नाम हो गया यूज करेगा अगर अगर वो नहीं करता है छे नाम का यूज तभी तो बनेगा अगर मालो छे नाम पूरा एक बारगे में दिखा देगा तो फिर कोई सिच्वेशन ही नहीं बनेगी तो हमें आपोजिट निकालना और निबर निकालना बड़ा मुस्किल पड़ जाएगा ति एक ही कॉमन है इसलिए इसको वन सर्फेस कॉमन बोलते हैं आए देखते हैं इसको कैसे सॉल करेंगे एक्शलिए हम यहां पर पूरा फोकस जो कर रहे हैं वो केवल अपोजिट निकालने पर फोकस कर रहे हैं और एक्जामनर का मोटीब ही होता है कि आप उस चीज का हैं दोनौ सिच्वेशन में घडी की दिशा में हम घूनाता हैं तो हम बोलेंगे इस चीज को नाशत मियाइगा यह क्या कर रहे हैं आ राइका बोल सकते हैं कि ये बाइस आप क्या हो गए दोनों आपस में ये दोनों आपस में अपोजिट हो गए यही सिच्वेशन इनका भी बन जाएगा ये भी आपस में क्या हो गए आपके लिए अपोजिट हो गए तो आप रामस यहां से बोल सकते हैं कि R का पोजिट T है और T का पो हमेशा hidden वाला होता है हमेशा hidden वाला होता है तो आपको बस identify करना है कि ये 6 नाम में से कौन सा hidden वाला है तो आपको पता चला R का यूज कर चुका है examiner ने P का भी यूज कर चुका है Q का भी यूज कर चुका है U का भी यूज कर चुका है T का भी कर चुका है और नहीं कर चुका है तो वो है S तो आप बोच सकते हैं पर आराम से कि Q का जो opposite है वो आपका S हो जाए तो examiner आप से हाँ पर किसी का भी अगर opposite पूछे तो आप आराम से बता देंगे कि कौन किसका opposite है और कौन ने कि यहाँ पर हमें बताना होगा कि opposite तो आप जान चुके है opposite के साथ साथ अगर हमसे examiner पूछ ले कि कौन किसका neighbor है opposite के साथ साथ हमें neighbor भी निकालने होगा ता एक बार और कुशिस करते हैं ताकि opposite और neighbor तो नो देख सके फिर वह एक slide बनानी होगी हमको वह चीज को देखकर dice का चलिए दो बना लिया हम लोगों ने चलिए इसमें नाम भी फिल कर देते हैं अपने हिसाब से जैसे माल लेता हो कि इस बार वह कोई place का नाम ले ले जैसे मालो की चलो इलाहबाद ले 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 लखनो ले ले कालपूर ले लिया उन्होंने भी बनारस ले लिया ठीक है ौर जैसे माल ली कुलकाता ले ले लिया मुंबाई ले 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 ऐसे च्छे नाम ने कोई भी ले लिये तो आपको समझने के लिए यह नाम चैं seams कर दे रहा हूग यह कोई भी नाम ले सकता ल के वी ए अम उन्हेंने 5 नाम ले लिया और जाहिस बाद इसमें एक नाम जोगे, वो common हो जाएंगे, तो आपको दिख भी रहा होगा कि इसमें common कौन सा है, एक A हो जाएगा, ये common हो जाएगा और इस चीज में ये common हो जाएगा, ठिक, तो A और A दोनों situation में common हो गई है, तो आईए दिखते हैं, जो चीज common हो, उसको सेम वैसे फिल लिख लेते हैं, A और A, इस बार जल्दी बताऊँगा, आपको पहले सभी बताऊगा, इस बार हमको focus में नेबर पे करना है, चले, देखते हैं, A का just आगे बढ़ेंगे clockwise, तो A ला जाएगा, फिर आपका K आजाएगा, फिर इस A व मैंने आपको पहले ही बता है, जो चीज common होता है, उसका जो opposite है, वो hidden होता है, तो आप यहाँ पर कह सकते हैं, कि A का जो opposite है, वो hidden है, तो hidden यहाँ पर क्या है, अगर A ले चुके हैं, A ले चुके हैं, K ले चुके हैं, B ले चुके हैं, M ले चुके हैं, तो आप बोल सकते है आप जो hidden है वो है तो A का opposite जो हो जाएगा वो आपके लिए T हो जाएगा ठीक लेकिन हमें में तो यहां neighbor निगालना था और पहले पार्ट में मैंने आप कुछ चीज को बताया था कि किसी भी एक surface का opposite एक होता है लेकिन उसके neighbor जो होते वो 4 तो आप यहां पर एक चीज को समझ है तो जाहिस बाद इसके जो परोसी होंगे वो उसके 4 होंगे तो 4 कौन से होंगे L और M को छोड़ कर इसके सारे परोसी होंगे L के तो कौन कौन से होंगे अगर LM को छोड़ दू तो A हो जाएगा इधर आपका T निकला है T हो जाएगा इधर आपका K है इधर आपका B है यह situation अगर M के साथ पूछे तो M का पोजिट अगर L है तो L को छोड़ दो बाकि जितने भी चार नाम होंगे आपके वो उसके सारे क्या हो जाएंगे उसके निबर हो जाएंगे यही situation सारा सब के साथ बनें ठीक है आईए कुछ question देख लेते हैं इस पर मुझे लगा कि आपको sound में आगया होगा one surface common क्या होता है अच्छे समझाएं आई थोला से एक बार और थोला सा note देख लेते हैं इस पर कि one surface common के क्या important note है one surface common कि हम लोग थोला सा note देख लेते हैं चलिए note यहां पर साशे पहले ही आया कि यहां पर हम कोई भी छे नाम यूज़ कर सकते हैं कोई भी छे नाम का प्रियोग या यूज़ कर सकते हैं यूज़ कर सकते हैं दूसरी बात यह लिख ला कि यहां पर यहां पर केवल एक सता एक सता यानिकी surface ही common होगी एक सता ही common होगी फिर तीसरी बात यहां सम लोगों यह सीखा कि जो common होता है जो common होता है उसका opposite यानिकी विप्रीत हमेशा हमेशा hidden होता है hidden यानिकी जो चीज़ छुपी होती जिसका नाम पता ही नहीं होता हमें उसे hidden बोलते हैं तो हमेशा उसका opposite जो हमेशा hidden होता है तो यह तीन चीज़ी आपको याद करनी है one surface common में अगर आप समझ गया है तो याद करने के जूरत भी नहीं है आए question देखते हैं साध उस चीज़ से आपको और ज़्याद अच्छा स्वाज में आएगा देखते हैं चैले practice on one surface common आए देखते हैं one surface common पे कुछ practice जो हमारे बने हुए है पहले से ही question बने है तो इस चीज़ को देखते हैं आपको पहले ही बोला कि examiner एक ही dice को minimum दो बार और maximum आठ बार जंप करा सकता है अब आठ बार तो आपको dice देगा नहीं तो कम सकम चार या पांच दो या तीन या एक ऐसे करके वो दे सकता है अब ये आठ चार कैसे जंप कराता है वो आपको spread of dice पासे को प्रसान में मैं अच्छे से सिखाऊंगा तो ये practice करते हैं पहला पहले से हम लोग थोड़ा देखते हैं दूसरा वाला दूसरा ज्यादा अच्छे सुन बाएगा देखते हैं देखें पहले दूसरा करते हैं फिर पहले पर चलते हैं इसमें सबसे पहले हमसे पूछा क्या है the opposite to the face containing five points मतलब कहरा जो five points है हमारे पास जो five points है हमारे पास उसके आपको opposite बताने हैं तो आपको simple बताना है जो चीजस में common आप उसको पकड़ लो जो चीजस में common आप पकड़ लो चलिए देखें तो इसमें तीन dot बना लीगे actually में यह dot गड़ बढ़ हो गया है तीन dot बगड़ हो गया है ठीक है चलिए क्योंकि one surface common solve करें तो one surface common होना चाहिए दो हो जाएगा तो question गरत हो जाएगा चलिए देखते हैं तो इसमें हम लोगों ने यह देखा कि इसमें एक surface common ढोलना है ताकि हम सब काposition अच्छे से बता सके जैसे पहला इसमें do dot है इसमें हा दो dot है तो हम यह बोल सकते है कि यहाँ पर do common है और यहाँ पे भी do dot वाला common है बागी सब uncommon है तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर केवल एक चीज common दिखी इसलिए इसको one surface common का नाम दिया गया है तो आईए जो चीज common है उसको लिख लेते हैं तो हमने बोला दो डॉट का common है दोलो तो उसके हिसाब से हमें clockwise घड़ी की दिशा में घूमना होगा तो दो के बाद 3 आया और 3 के बाद तुरण 5 आया तो जस्त यहाँ पर 2 के बाद 4 आया और यहाँ पर 4 के जस्त बाद 1 आया तो आप यहाँ आराम से बोल सकते हैं मुझसे कि यह तो common निकल गया हमारे लिए और जो चीज uncommon होता है वही तो आपस में opposite होता है तो आप बोल सकते हैं 3 का opposite 4 है और 5 का opposite 1 है और examiner ने आप से यहाँ पर 2 का नहीं पूछा है यहाँ पर 5 का पूछा है तो 5 का opposite 1 तो आप बोल सकते हैं इसका answer 8.1 आयरेगा ठीक तो यह आपको सौन में आ गया होगा अब उपर वाले question में क्या है इस question को बहुत आसान है यहाँ पर उन्होंने चार बार उसको throw किया है और चार situation दे दिया है और आप से पूछ रहा है कि जो चीजी star given है हमारे पास इस star है उसका आपको opposite बताना है तो हमें opposite बताना है star का तो हम देखते हैं यहाँ पर हमें चार बार throw किया है चार situation हमको दिया है इन चारों में से कीनी केवल दो को पकड़ना है अब दो में केवल एक ही surface common होगा तो हम आसानी से बता पाएंगे star क्योंकि जैसे ही आपने दो हो वाले choose किये जिसमें दो surface common निकल लेगा हमको फिर अगले वाले में देखना है actually मैं पकड़ कि हमको बस यहीं रखना है यहाँ से फिर इसमें देखेंगे star star एक दिया है add the rate इसमें है नहीं minus इसमें है नहीं तो हम बोल सकते हैं आपर कि star इस तार जो star दिया है और यह भी जो star दिया है इन दोनों में एक ही common दिया है माल अगर इसमें भी न मिलता तो फिर हम इस इसको यहाँ पर देखते है अगर यहाँ भी न मिलता तो फिर हम दूसरे वाले situation पकड़ते फिर इसको इसमें मिलते फिर इसको इसमें मिलते अगर नहीं मिलता फिर इसको इसमें मिलते ठीक, तो इस स्टार से जस्ट हमको clockwise घूमना है, तो स्टार की जस्ट तुरण बाद minus आएगा, जस्ट माईनस आएगा, और माईनस की जस्ट आगे जाएंगे तो add the rate आएगा, और इस वार बहले जाएंगे तो PLUS आएगा, और उधर आगे जाएंगे तो डॉलार आगे तो आप यहां अराम से बोल सकते हैं कि यह तो common निकल गया यह तो common निकल गया और examiner ने star को ही पूछा है तो examiner थोड़ा सा समझदारे करके question पूछा है उन्होंने बोला कि star का ही आपको opposite बता है मैंने आपको बताया जो चीज common हो उसका opposite जो है वह वह hidden होता है तो आप खुद बताओं यहां पर पांच नाम given है एक नाम दो नाम पिन नाम चार नाम पांच नाम तो hidden क्या है इसमें तो आपके लिए 8 है जो hidden है आपके लिए वह यहां पर 8 है तो आप यहां राम से बोल सकते हो कि star का जो opposite है स्टार का जो अपोजिट है अपोजिट है वो आपके लिए 8 आ गया तो आपका अंसर है यहाँ से क्या हो जाएगा इसके लिए 8 हो जाएगा तो यह आपको सौन में आया हुआ आई अगला स्लाइट देखतें फिर अगला कोश्चन में देखतें इसमें भी हमको क्या बताना है कि number जो फोर गिवेन है आपके लिए जो number four given है और मारे पास number four का हमें अपोजिट बता है लिखा भी है दा फेस अपोजिट टू दा दा फेस अपोजिट टू दा फेस विद दा नंबर आ फोर चार का opposite कॉंस होगा, आप से बस उसी का पूछ रहा है, तो आए देखते हैं, चलिए, यहाँ पे common क्या है, मैं बोड़ेखना है, दो यहाँ पे दिखनी रहा है, तीन यहाँ पे हाँ दिख रहा है, तो तीन एक ही दिखा, एक ही दिखा, बस एक ही दिखेगा, तभी कोशन सॉ लेकिन examiner ने आप से BOYD बोलाया कि चार का पोजीट आगया लेकिन examiner चीज common होती है, जो common होता है, जो common होता है, उसका जो opposite है, वो हमेशन hidden वाला part होता है, तो 4 इस में वो number का ही represent कर नहीं रहा है, तो आप आराम से बोल सकते हो कि 3 का जो opposite है, वो 4 है, और 4 का जो opposite है, वो 3 है, तो इस वाले question का जो answer आजाएगा, वो आप ते लिए 3 आजाएगा, अगला वला कोशन देखते हैं चले दखते हैं दूसरा कोशन इसमें क्या कॉमन है इसमें आराम से दिख रहा है कि इसमें भी तीन कॉमन है इसमें भी तीन कॉमन है इसमें भी तीन कॉमन है फिर देख लेते हैं तीन अगर कॉमन है दोनों सिच्वेशन में तेन तीन कॉमन कर ल यह तो बहुत ही simple निकला कि 5 का positive यहां पर already given है 6 तो 5 के लिए हमारा जो answer हो गयाएगा वो 6 हो गयाएगा ठीक है आज का last question देखते हैं जो one surface common वो पूरा complete करेगा तो अच्छे समय लोगों निश्चिस को समझाए मेरे खुद के भी example थे कुछ exam में आय हुए question थे उसके भी example आ आपको उससे ज्यादा कुछ नहीं देखना आपको देखे इसमें दो डॉट है हाँ इसमें डॉट नहीं है दो इसमें पांच है हाँ इसमें पांच है इसमें तीन है इसमें तीन नहीं है तो आप बोल सकते हो कि पहले दो situations के वज़ए से हमारा one surface common बन गया तो पूरा हमें देखना भी नहीं है और आपको क्या बताना है यहाँ पर examiner ने आपसे पूछा है दो का बोजीट तो आपको दो का बोजीट आपको बताना है तो आप बोलों यहाँ पर जो common निकला वो पांच निकला तो पांच यहां भी रखेंगे पांच जैसे यह common निकला है हमारा दोनों situation देपाँ 5 से फिर घड़ी के दिसा में गुम जाएंगे इधर भी घड़ी के दिसा में गुम जाएंगे तो 5 के बाद 3 और 2 आया तो 5 के बाद 3 और ये 2 आया फिर इसमें 5 के बाद 4 और 6 आया 5 के बाद ये 4 आया और ये 6 आया examiner ने आपसे 2 point का opposite पूछा है तो आप बोल सकते हैं आपके कि 2 का जो opposite निकला है आपके वो 6 निकला तो आपका जो answer आ गया वहाँ से 6 आ गया ठीक हलाकि मुझे लगता है आपको इस सारी बाते sound में आ गई होगी और आज हम लोगे ने 1 surface common के सारे point को cover किया तो हम लोगे ने 1 surface common आज अच्छे से पढ़ा और आपको हलाकि sound में आ गया होगा कर अब फिर मिलते हैं 2 surface common के लिए ठीक ताई होब आपको सारा sound में आ गया होगा चलिए धन्यवाद कल मिलते हैं कर एंद होगी similar